हाई फ्रेंग्स मैं हूँ आपके साथ नम्रिता बॉलिवूड एक्टर कार्तिकारियन के सितारे इन दिनों गर्दिश में चल रहे हैं कुछ दिनों पहले की बात है जब उन्हें करन जोहर ने अपनी फिल्म दोस्ताना टू से बाहर कर दिया था अब लीजिए बॉलिवूड के दमदार अक्टर को एक और बड़ा जटका लगा है खबर है कि कार्तिकारियन को शारुख खान ने अपनी एक फिल्म से बाहर कर दिया है बताये जा रहा है कि creative differences के कारण कार्तिक ने खुद ही शारुख खान की फिल्म को छोड़ दिया है एक leading website के रिपोर्ट की बाने तो कार्तिकारियन शारुख खान के प्रोड़क्शन के बैनर तले बनने वाली एक फिल्म में काम करने वाले थे इसके लिए वो signing amount ले चुके थे पर creative differences के कारण कार्तिकार्यन ने ये फिल्म छोड़ दी है कार्तिकार्यन ने signing amount वापस कर दिया है हाला कि इस फिल्म की official announcement नहीं की गई थी लेकिन इसी साल इसकी shooting शूरू होनी थी जिसमें lead hero कार्तिक थे फिल्म का direction अजे बहल कर रहे थे जबकि शारूप खान का red chillies entertainment इसे produce कर रहा था बताये जा रहा है कि इस फिल्म में कार्तिकार्यन के opposite काट्रीना कैफ काम करने वाली थी खबरे तो ये भी है कि खुद शारूप ने ही कार्तिक को इस फिल्म से किनी कारणों की वजह से हटा दिया है फिल्हाल कार्तिकार्यन के पास भूलबुलया 2 है जिसमें उनके opposite की आरा आजवानी है इस फिल्म को अनीस बजमी डिरेक्ट कर रही है इसके अलावा उनके पास रोहित शेटी की एक फिल्म है जिसकी जल्द ही शूटिंग की जाएगी वहीं जल्द ही उनके फिल्म धमाका नेट्फिक्स पर रिलीस होने वाली है जो की एक Korean फिल्म The Terror Life का हिंदी रीमेक है फिल्म का टीजर रिलीस हो चुका है और इसे काफी पसंद किया गया था इस फिल्म में कार्टिक का आप तक का सबसे अलग किरदार नजर आएगा वैसे आपको एक और बात बता दें जिस तरह से कार्टिक बड़ी-बड़ी फिल्मों से बाहर किये जा रही है उससे उनकी ब्राइंड वैल्यू पर काफी बुरा असर पढ़ सकता है बीते कई दिनों से कार्टिक इनी वज़्जाओं से चर्चाओं में बने हुए है कई लोग बॉलिविड माफियाओं पर अपना घुस्ता जाहिर कर रही है कुछ लोगों का कहना है कि कार्टिक को भी सुशान की तरह परिशान किया जा रहा है हाला कि इन फिल्मों से बाहर होने पर कार्टिक की तरफ से कोई बयान सामने नहीं आया है इस तरह की खबरों पर वो चुपी साधे हुए है वैसे कार्थिक आरेन से जुड़ी खबर पर आपका क्या कहना है कमिंच करके हमें जरूर बताएं